Close up, mid shot, okay cut, नहीं वाइड shot, wide shot. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप लोगों के बीच में हूँ एक नए वीडियो के साथ। और इस वीडियो को बनाने का कारण ये है कि कुछ स्टूडेंट्स मेरे पास आए और वो Film editing या एडिटिंग का कोर्स करना चाहते हैं, और उनसे इंटरेक्शन के बाद मुझे पता चला कि कुछ कन्फ्यूजन्स हैं बच्चों के मन में या स्टूडेंट्स के मन में या बडिंग फिल्म मेकर्स के मन में इस कोर्स को लेकर। मैंने खुद भी अपनी सोर्सेज के थ्रू पता किया है कि इस कोर्सेज में ज़्यादा बच्चे स्टूडेंट्स नहीं आ रहे हैं, वो इंटरनेट के थ्रू ही इस कोर्स को करना पसंद करते हैं। तो मैं आज आप लोगों के कुछ कन्फ्यूजन्स को क्लियर करने के लिए आप लोगों के बीच में आया हूँ। शुरुआत में मैंने कुछ शब्दों का चयन किया था, कुछ क्लोजअप, कट्स, है ना, और कुछ मिड shot, wide shot, ये सब पार्ट हैं एडिटिंग के, ये shots होते हैं। एक एडिटर को ये पता होना चाहिए shots क्या होते हैं, एक एडिटर को ये पता होना चाहिए कि कट मतलब ट्रांजिशंस क्या होते हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट्स जो हैं या जो एडिटर बनना चाहते हैं वो आजकल यूट्यूब, जहाँ पे भी आप मुझे देख रहे हैं, या फिर इंस्टाग्राम या फिर फेसबुक पे जो रील्स या अपनी शॉर्ट फिल्म्स वगैरह बनाते हैं, उसके लिए एडिटिंग करने के लिए वो ये कोर्स करना चाहते हैं। लेकिन आपको समझना चाहिए कि एडिटर बनने के लिए आपको उसका पूरा पता होना चाहिए कि एडिटिंग इतना आसान नहीं होता है। एडिटिंग करने के लिए आप उसके aesthetics, एक मीनिंग होता है एडिट करना। आप लोग ज़्यादातर सोचते हैं कि हम लोग कुछ वीडियो बनाना चाहते हैं और उन्हें हम टाइमलाइन पे बिठाएंगे और एडिट कर लेंगे, और कट के नाम पे या ट्रांजिशंस के नाम पे आप डिज़ोल्व कर देते हैं। आपको लगता है इसे यहाँ डिज़ोल्व कर देते हैं, पर डिज़ोल्व क्यों कर रहे हैं, कट क्यों कर रहे हैं, ये भी तो आपको पता होना चाहिए ना। तो इन्हीं तमाम चीज़ों को इस कोर्स में बताया जाता है। पहले आपको हिस्ट्री के बारे में बताया जाता है, आपको पता चलेगा कि पहले ज़माने में भी फिल्में ऐसे ही बनती थी जैसे आप लोग जब पहली बार आपके हाथों में कैमरा आता है, वैसे ही पहले लोगों के हाथों में जब कैमरे आए, फिल्मी कैमरे आए, तो उन्होंने ऐसे ही कि शॉट ले लिए और उनको एक के बाद एक लगाते चले गए। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि हमारे टाइम पे जब नया नया कंप्यूटर आया था तो विंडोज़ मूवी मेकर करके एक सॉफ्टवेयर आता था, तो हम लोग जो भी शूट करते थे विंडोज़ मूवी मेकर में जाके उसे लगाते थे और हो गया। उसमें एक दो ट्रांजिशंस होते थे, एक क्रॉस डिजॉल्व होता था और कट तो खैर है ही बस, और एक फेड इन और फेड आउट और बन गई आपकी फिल्म। लेकिन जब आप कोई फिल्म बना रहे हैं या कोई भी वीडियो बना रहे हैं, उसमें आप इन तमाम चीज़ों का ध्यान रखते हैं कि मैं कौन से ट्रांजिशन को कब इस्तेमाल करूं। जैसे कि मैं एक एग्जांपल लेता हूँ, एक स्टूडेंट ने मुझे बताया कि सर मैं पर डे मेरी बहन जो है, जो एक वीडियो बनाती हैं अपने चैनल के लिए, वो दिन में क्या कर रही हैं उसका बनाती हैं। और वो ज़्यादातर उन्होंने मुझे जब दिखाया तो पता चला कि उसमें वो स्पीड अप कर देती हैं अपने जो भी कार्यक्रम होते हैं पर डे का।
उसको स्पीड अप करके वो दिखाती हैं ताकि वो 10 मिनट में या 15 मिनट में जो भी उनका वीडियो लेंथ है यूट्यूब चैनल के लिए वो उसके हिसाब से करती हैं। अब चूँकि उन्हें ये नहीं पता है कि उसे वो जंप कट के थ्रू भी दिखा सकती हैं। अब जंप कट क्या होता है ये जानना ज़रूरी है ना। तो टाइम एंड स्पेस के साथ कैसे खेला जाता है ये आपको एडिटिंग के थ्रू पता चलता है। आप स्पीड अप करके खेल तो सकते हैं, टाइम को बढ़ा रहे हैं, लेकिन कोई चीज़ें ज़रूरी नहीं है, राइट। तो ये सारी तमाम चीज़ें जो ये कट्स हैं, जंप कट क्या होता है, जे कट क्या होता है, एल कट क्या होता है, राइट, ट्रांजिशंस क्यों लगा रहे हैं, मतलब आपने क्रॉस डिजॉल्व क्यों लगाया, फेड इन क्यों किया, कलर फेड क्यों किया, ये और ऑडियो कट्स क्या होते हैं, ये सारे चीज़ें सीखने के लिए आपको बेहतर होगा कि आप अपने किसी नज़दीकी इंस्टीट्यूट में जाएं, वहाँ से इस कोर्स को करें और समझें कि किस तरह से हम एक बेहतर फिल्म बना सकते हैं। आजकल आप फिल्में देखते हैं, चाहे आप रिसेंट में जब कल परसों फिल्म रिलीज़ हुई है गदर टू, अब आप उसे देख रहे हैं या आप प्रोमोज देखते हैं, आपको प्रोमो देखने के बाद उस फिल्म को देखने का मन करता है। उस फिल्म को देखने का मन क्यों करता है? वो ऐसा क्या करता है कि दो मिनट के अंदर उस फिल्म का आपको इतना इंटरेस्टिंग तरीके से आपके सामने पेश करते हैं कि आपको उस फिल्म देखने का मन करता है। और फिल्म में वैसा नहीं होता जैसा कि आप देख रहे हैं। तो आप इन चीज़ों को समझिए कि एडिटिंग जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण पार्ट है फिल्म मेकिंग का। एक फिल्म तीन घंटे दस मिनट की होती है, डेढ़ घंटे की होती है, साठ मिनट की होती है, पंद्रह मिनट की होती है, पाँच मिनट की होती है। ऐसे कैसे हो सकता है कि एक इतनी लंबी फिल्म, एक आपके पास डेढ़ घंटे की फिल्म, एक आधे घंटे की फिल्म और एक पाँच मिनट की फिल्म, और आपको पाँच मिनट की फिल्म में भी वही अच्छा लगता है जो कि तीन घंटे की, और पाँच मिनट की फिल्म में आपने आधे घंटे की या तीन जनरेशन की कहानी आपने देख ली हो। तो वो एडिटिंग के ज़रिए आप लोगों को पता चलता है। वो बड़ा प्रोसेस होता है क्योंकि एडिटर को ये पता होना चाहिए कि मेरा डायरेक्टर किस तरह से अपनी स्टोरी को टेल कर रहा है। यही चीज़ है जो कि इस कोर्स में महत्वता रखती है, जो आधे से ज़्यादा स्टूडेंट्स ये नहीं समझते हैं कि हम तो बस टाइमलाइन पे बिठाएंगे सर और हो गया। पर नहीं दोस्तों, वो जो टूल्स हैं जो आपके आसपास उस टाइमलाइन के आसपास दिखाई देते हैं, उन टूल्स का कोई कारण है। रेज़र को कहाँ आपको इस्तेमाल करना है ये बहुत ज़रूरी है। कहाँ पे आपको कौन सा कट आगे करना है, कहाँ पे साउंड को आगे लेके आना है, और आगे साउंड क्यों आ रहा है पिछले शॉट का, या पिछले से आने वाले शॉट का साउंड आपको सुनाई दे रहा है, इसका कारण क्या है, आप उससे कहना क्या चाहते हैं। तो ये तमाम चीज़ें आपको सिखाई जाती हैं, aesthetics सिखाए जाते हैं। ये जो उसकी नॉलेज आपको होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप एक फ़िल्म को शेप दे रहे हैं। और मैं तो इतना बता सकता हूँ कि कई फिल्में ऐसी हैं जिन्हें कि स्क्रिप्ट में आपने कुछ और देखा था, लेकिन एडिटिंग पे आने के बाद वो फिल्में ही बदल गईं।
मैं कुछ फिल्मों के जिक्र ऐसे भी बता सकता हूँ आपको कि जो फिल्में की एंडिंग कुछ और थी और एडिटर ने बताया कि इसे बेटर रहेगा कि अगर इस एंडिंग को हम शुरुआत में बता दें तो फिल्म का नैरेटिव ही बदल जाएगा, क्योंकि अगर हम जब एडिट करके देख रहे हैं फिल्म में इतना मज़ा नहीं आ रहा है, बेहतर होगा कि हम उसे अलग तरीके से प्रेजेंट करें। तो ये पावर होती है एडिटिंग की। इसलिए अगर आप एडिटर बनना चाहते हैं या शॉर्ट Film Editor या रील एडिटर जो भी हैं, वो आप जो भी करना चाहते हैं, आप पहले इस कोर्स को सही तरह से समझिए। कोई भी कोर्स हो उसे जानना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो कैमरा का कोर्स करते हो, चाहे एडिटिंग का कोर्स करते हैं, चाहे आप न्यूज़ एडिटिंग ही देख लीजिए आजकल। तो बहुत अच्छा लगता है जब एक अच्छा एडिटर काम करता है। ऋषिकेश मुखर्जी की फिल्में आप पुरानी देख लीजिए, अब देख लीजिए। एक बात जो मैं कहना चाहूँगा कि एक जो अच्छा एडिटर होता है ना, उसे पता होता है कितने सेकंड में क्या चीज़ घटने वाली है। तो एक अच्छा एडिटर आगे चल के एक अच्छा डायरेक्टर भी बनता है, चाहे वो ऋषिकेश दा हो, चाहे संजय लीला भंसाली हो, या फिर हम सबके फेवरेट जिन्होंने मुन्ना भाई एमबीबीएस जैसी, पीके, थ्री इडियट जैसी फिल्में दी हैं, राइट। तो आप समझिए, एडिटर एक फिल्म को टेबल पे बना देता है, डायरेक्टर उसके मन में जो चल रहा है, जिसे उसने सिनेमा पे लेके आया है, मतलब कैमरे पे उतार के लाया है, उसे वो पूरी तरह से बना के आपके सामने प्रेजेंट करता है। बिल्कुल वैसे ही प्रेजेंट कर देता है जैसे कि डायरेक्टर का विज़न है। जहाँ तक मेरा ख्याल है आप लोगों के बहुत सारे कन्फ्यूजन्स इससे दूर हो गए होंगे। लेकिन अगर फिर भी मन में कोई सवाल है तो आप मेरे इन कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मैं आप लोगों के बीच में फिर आऊँगा डीएफएस के इस नए जो वीडियोस हम बनाते रहते हैं कन्फ्यूज़न दूर करने वाले, उसमें। तो कहीं मत जाइएगा, नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिएगा। और हाँ, लाइक सब्सक्राइब तो करते ही रहिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।